दो हजार सात सौ बासठ रुपये से नौ रुपये अस्सी पैसे पर आ गया शेयर। रिलायंस कैपिटल को खरीदने के लिए हिंदुजा ग्रुप जुटा रहा फंड। रिलायंस कैपिटल के अधिग्रहण के हिंदुजा ग्रुप 800 मिलियन डॉलर यानी छियासठ अरब इकसठ करोड़ चालीस हजार रुपए फंड जुटाने के लिए निजी क्रेडिट फंडों के साथ बातचीत कर रहा है। यह जानकारी पहचान उजागर न करने की शर्त पर इस मामले से परिचित लोगों ने दी है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार चूंकि दोनों पार्टियों ने अभी तक कोई समझौता नहीं किया है, इसलिए शर्तें अभी भी बदल सकती हैं। Reliance capital share price history. Reliance capital के शेयर पिछले पाँच साल में आने निवेशकों को कंगाल कर चुके हैं। दो सौ इकसठ दशमलव आठ शून्य रुपये से टूटकर यह शेयर अब नौ दशमलव आठ शून्य रुपये पर आ गया है, यानी इस अवधि में छियानवे फीसद अधिक लुढ़क चुका है। पंद्रह साल पहले यह शेयर दो हजार सात सौ बासठ दशमलव छह शून्य रुपये का था। अभी इसका बावन हफ्ते का हाई तेरह दशमलव एक शून्य रुपये और लो सात दशमलव छह पाँच रुपये है। बता दें, रिलायंस कैपिटल एक शैडो बैंक है, जिस पर कभी पूर्व अरबपति अनिल अंबानी का नियंत्रण था। पाँच से अधिक बड़े गैर बैंक फाइनेंसरों द्वारा डिफॉल्ट करने के बाद 2021 में अब रिजर्व बैंक ने इसे अपने कब्जे में ले लिया था। हिंदुजा ग्रुप का कारोबार वित्तीय सेवाओं से लेकर रसायन और रियल एस्टेट तक है। टाइम्स ने जुलाई में सूत्रों के हवाले से रिपोर्ट देते हुए कहा था कि हिंदुजा ग्रुप ने रिलायंस कैपिटल के संभावित अधिग्रहण के लिए वित्तीय संस्थानों के एक समूह से करीब एक बिलियन डॉलर जुटाने की मांग की है। हालांकि इस पर हिंदुजा समूह के प्रतिनिधि ने तत्काल कोई टिप्पणी नहीं दी।